हेलो स्टूडेंट्स, कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे इस वीडियो में। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं इस वीडियो में। ज़्यादा क्वेश्चंस मैं डिस्कस नहीं करूंगा, यह लास्ट वीडियो होगा इस चैप्टर का। उसके बाद फिर हम लोग अगले चैप्टर पे आ जाएंगे। तो लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस इस पर होने वाले हैं। ध्यान से समझना है इसको। इनफैक्ट मैं चाहूंगा कि क्वेश्चन वीडियो देखने से पहले क्वेश्चंस को एक बार खुद अटेम्प्ट कर लो। क्वेश्चन स्क्रीन पे है। Two towns A and B are connected by a regular bus service with a bus leaving in either direction every T minutes. A man cycling with the speed of 20 kilometers per hour in the direction A to B notices that a bus goes past him every 18 minutes in the direction of his motion and every 6 minutes in the opposite direction. What is the period T of the bus service and with what speed, assumed constant, do the buses ply on the road? यह क्वेश्चन है। वीडियो को यहाँ स्टॉप करके खुद से अटेम्प्ट कर सकते हो क्वेश्चन को। सॉल्यूशन स्टार्ट करता हूं मैं। देखो क्वेश्चन समझो अब पहले। Two towns A and B are connected by regular bus service with bus leaving in either direction every T minutes. दो टाउन है ए और बी, दोनों के बीच की दूरी हमें नहीं पता है। यह तो पता है कि दो टाउन है। चलो दो टाउन पहले बना लो, ए और बी, ए और B. Regular bus service, bus leaving in either direction every T minutes. ठीक है, पिक्चर देखो बनाते चलो अभी हम दोनों तरफ से किसी को भी बस चाहिए तो टी मिनट्स में बस खुलती है बस स्टॉप से। टी क्या है यह भी नहीं पता है हमें अभी। A man cycling with a speed of 20 kilometre per hour in the direction A to B. एक आदमी है जो साइकिल पे जा रहा है ए से बी की तरफ। साइकिल छोटी सी बना देता हूं मैं। एक्चुअली एग्जाम में साइकिल बनाना जरूरी नहीं होता है, और फिर भी मैंने बना दी यहाँ पे। तो अच्छा, इस आदमी एक साइकिल पे जा रहा है, किधर? ए से बी की तरफ जा रहा है। ठीक है, यह दिया हुआ है 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इस क्या देखता है, एक बस, a bus passes him, a bus goes past him every 18 minutes in the direction of motion, in the direction of his motion. मतलब ए से बी की ओर जाने वाली बस जो है, बस जो ए से बी की ओर जा रही है, प्रत्येक 18 मिनट बाद इस साइकिलिस्ट को मिलती है। 18 मिनट बाद उसको एक और बस मिल जाएगी। जैसे एक बस मान लो अभी क्रॉस करती है इसको, एक बस मैं चलो रेड कलर से छोटी से बना देता हूँ बस, मान लो ये एक बस इसको अभी क्रॉस करती है, क्या बात है, साइकिल से छोटी बस हो गई है। मान लो थोड़ी देर के लिए साइकिल से छोटी बस है, तो उसको एक बस अभी इस इंस्टेंट पे क्रॉस की, आगे चली गई, दूसरी बस जो है उसके पीछे रही होगी कहीं ना कहीं, तो यह बस इसको 18 मिनट बाद क्रॉस करेगी, ठीक है। And every 6 minutes in the opposite direction. इस पार्ट के ऊपर बाद में आते हैं, पहले हम लोग एक पार्ट को समझ लेते हैं। What is the period T of the bus service and with what speed assumed constant do the buses ply on the road. ठीक है, हमें दो चीज निकालनी है, दिया इतना ही है। एक केस है, एक केस रिवर्स डायरेक्शन का है, उसको मैं ड्रॉ, चलो पहले ड्रॉ कर दूं क्या, बाद में ड्रॉ करते हैं उसको। पहले इसको, इससे जितने इक्वेशन हमारे बन सकते हैं इक्वेशन बना लेते हैं पहले, फिर दूसरे केस पे आते हैं। तो कैसे बनाएंगे, अब हमें ना डिस्टेंस पता है, ए बी का डिस्टेंस नहीं पता है, ए टू बी डिस्टेंस हमें नहीं पता है, नहीं पता है। बस की स्पीड यह भी नहीं पता है, साइकिलिस्ट की स्पीड यह पता है 20 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और ये दिया है कि बस 18 मिनट बाद इसको क्रॉस करती है, इसको कैसे यूज कर सकते हैं हम लोग, है ना। ए बी डिस्टेंस नहीं पता है, बस की स्पीड नहीं पता है, हमें दिया गया है कि यह बस जो पीछे वाली बस जो है इसको 18 मिनट बाद पकड़ लेगी। अब यहां से सोचना चालू करो, एक बस अभी यहाँ पर है जो इसको साइकिलिस्ट को जस्ट क्रॉस कर रही है, और दूसरी बस इसके पीछे है जो कि 18 मिनट बाद साइकिलिस्ट को पकड़ लेगी, साइकिलिस्ट तक पहुंच जाएगी। यहां से सोचना स्टार्ट करना है, ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस कितना है, और ये डिस्टेंस कितना है तो पता नहीं, क्योंकि जब 18 मिनट बाद साइकिलिस्ट को बस क्रॉस करेगी तो साइकिल भी कहीं यहाँ पर आ चुकी होगी, साइकिल भी आगे जा चुका होगा उस समय, है ना। साइकिल, साइकिल भी तो आगे जा रही है 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो ये बस स्पीड से पकड़ेगी साइकिलिस्ट की तरफ, जब आगे जाएगी तो साइकिलिस्ट भी कहीं आगे जा चुका होगा। इंटरसेक्शन पॉइंट मान लो कहीं यहाँ पे होता है, अगली बस मान लो यहाँ पे क्रॉस करेगी, यह डिस्टेंस भी नहीं पता है हमें, कुछ नहीं पता है। तो देखो यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट हमें काम आ सकता है। रिलेटिव वेलोसिटी कॉन्सेप्ट को समझो पहले, क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। हमें दिया गया है, हमें दिया गया है कि एक बस यहाँ पे है, दूसरी बस इसके पीछे है, है ना, दूसरी बस इसके पीछे है जो कि 18 मिनट बाद साइकिलिस्ट को पकड़ लेगी कहीं यहाँ पर जाकर के। तो इस दोनों के बीच का रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा 18 मिनट के बाद।
है ना। आफ्टर 18 मिनट्स ये पीछे वाली बस और इस बस, इस साइकिलिस्ट के बीच का रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा। अब इस बस से काम नहीं है हमें, बस तो आगे निकल जाएगी, अपना जाते रहेगी। ब-, दोनों बस के बीच में रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट चेंज नहीं होने वाला है, चेंज होगा सिर्फ इस बस का रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट इस साइकिलिस्ट के रिस्पेक्ट में, है ना। बात समझ में आ रही है? चलो ठीक है, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट तो चेंज होगा, लेकिन स्पीड, स्पीड नहीं पता है। चलो मान लो तब नहीं पता है तो मानना स्टार्ट करो। Let speed of bus be v kilometre per hour है, यह डिस्टेंस कितना है, जिस डिस्टेंस को जीरो होना है यह डिस्टेंस कितना है, जिस डिस्टेंस को 18 मिनट में जीरो होना है वह डिस्टेंस कितना है, क्या ये पता है? हाँ पता है, पता है। कैसे पता है? टी मिनट के बाद बस खुल रही है, जब यह बस स्टार्ट हुई थी बस स्टॉप से, उसके ठीक टी मिनट के बाद यह बस स्टार्ट हुई है, है ना। तो टी मिनट में यह बस जितनी दूर चली होगी उतना ही डिस्टेंस है ये। तो रिलेटिव डिस्टेंस कितना है? Distance is equal to velocity into T minutes time. फिर वेलोसिटी किलोमीटर पर आवर में है, टाइम सेकंड में, मिनट्स में है, तो उसको 60 से डिवाइड करना होगा, हमें किलोमीटर मिल जाएगा। यह रिलेटिव डिस्टेंस हमारा v into T divide by 60 kilometre है। समझ में आ रही है यहाँ तक तो बात? अब कुछ कुछ समझ में आ रहा है कैसे होगा, इसकी जरूरत नहीं है हमें। बस की स्पीड हमने v मान ली है, साइकिलिस्ट की स्पीड 20 किलोमीटर है, पर मैं मिटा देता हूँ एक बार यहाँ से। इधर अब सॉल्व कर लेते हैं, एक इक्वेशन बनाना है हमें। ये रिलेटिव डिस्टेंस जो है रिलेटिव स्पीड से कवर करेगी बस, है ना। बस और साइकिलिस्ट का रिलेटिव डिस्टेंस हमने निकाल दिया है, तो रिलेटिव स्पीड से ही कवर करेगी ना। रिलेटिव स्पीड कितनी होगी? Speed of bus minus speed of cyclist, velocity minus speed of cyclist कितनी है? 20 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, डिस्टेंस हमें मिल गया है, स्पीड मिल गया है, और हमें यह भी दिया है कि 18 मिनट में बस पकड़ लेगी, है, 18 मिनट में ये डिस्टेंस कवर होने वाला है, यानी कि इसको यदि 18 से मल्टीप्लाई कर दें, 18 मिनट से, v minus twenty into eighteen minutes, इसको किलोमीटर पर आवर में चेंज करना होगा, 18 minutes divide by 60 is equal to v into T divide by 60। 60 60 cancel होता है, हमारे पास एक इक्वेशन आया 18 into v minus twenty is equal to V T, एक इक्वेशन बस। अभी इसको और सिंप्लीफाई करने की कोई जरूरत नहीं है, पहले हम लोग अब दूसरा इक्वेशन बनाते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो वेरिएबल है।
दो वेरिएबल है यहाँ पे, वेलोसिटी और टाइम, दो वेरिएबल है और हमें दोनों ही निकालना है इस क्वेश्चन में। What is the time period T of bus service, यह भी निकालने कहा गया है। What is the speed of bus, यह भी निकालने बोला गया है। इन दोनों वेरिएबल को निकालना है तो हमें एक और इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी। कहाँ से आएगा वो दूसरा इक्वेशन, कहाँ से आएगा दूसरा इक्वेशन? इसी डायग्राम को मैं चेंज करूं, उल्टे तरफ जब जा रही है ऑपोजिट डायरेक्शन वाली बस, उसको छह मिनट बाद मिल रही है। एवरी सिक्स मिनट्स पे उसको ऑपोजिट डायरेक्शन में जाती हुई बस मिल रही है। यानी कि चलो मैं डायग्राम इसी को चेंज करता हूँ। साइकिलिस्ट की स्पीड तो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर ही है, वही है, ठीक है। लेकिन अब हमारी जो बस है वह इस तरफ जा रही है, यह बस भी जो है यह इस तरफ जा रही है, ठीक है। और एक पीछे भी होगी इसके बस, जो कि छह मिनट बाद इसको क्रॉस करेगी। यहाँ पे मान लो बस है, यह बस भी इसको छह मिनट बाद क्रॉस करेगी। बात समझ में आ रहा है? एक बस इसको यहाँ पे क्रॉस कर चुकी है, इसको मैं क्लीन कर देता हूँ थोड़ा सा। एक बस है जो साइकिलिस्ट के आगे है, एक बस साइकिलिस्ट को अभी अभी क्रॉस कर रही है और एक बस है यहाँ जो कि छह मिनट बाद साइकिलिस्ट को क्रॉस करेगी। तो दोनों बस के बीच की दूरी कितनी है? रिलेटिव डिस्टेंस, रिलेटिव डिस्टेंस तो यहीं रह जाएगा इस केस में भी, v into T divide by sixty. Bus की स्पीड भी वहीं रह जाएगी, सिर्फ रिलेटिव स्पीड साइकिलिस्ट और बस के रिस्पेक्ट में चेंज हो जाएगी। इस बार क्या होगा रिलेटिव स्पीड? इस बार रिलेटिव स्पीड में हमें प्लस का साइन लगाना होगा, है ना। पिछली बार जो माइनस था रिलेटिव स्पीड, इस पर प्लस हो जाएगा। तो हमारा दूसरा इक्वेशन बनाते हैं, दूसरा इक्वेशन बन जाएगा यहाँ से एकदम सिमिलर तरीके से, v प्लस ट्वेंटी के स्पीड से जब रिलेटिव स्पीड होगा तो छह मिनट में, सिक्स मिनट्स में सिक्स डिवाइड बाय सिक्सटी, यह डिस्टेंस जो होगा वह किसके बराबर होगा? V T divide by sixty के बराबर होगा। V और टी को कैंसिल करा दो, ये इक्वेशन नंबर दो हमारा मिल गया। अब दो वेरिएबल है, दो वेरिएबल है, दो इक्वेशन है, अब तो सॉल्व हो जाएगा। देखो फिर से सॉल्व करने में भी थोड़ा सा स्मार्टली सॉल्व करना है। Divide one by two, divide one by two, एक वेरिएबल हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, टी और टी एलिमिनेट हो जाएगा। क्या बचेगा हमारे पास इक्वेशन? बहुत ही सिंपल सा इक्वेशन बच जाएगा फिर, 18 into v minus twenty divide by v plus twenty into six is equal to V T by V T cancel हो जाएगा, है ना। V T divide by V T यह कैंसिल हो गया, वन आ गया। इधर से भी कैंसिल करा दो, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। तो हमारा इक्वेशन क्या आया, three v minus sixty is equal to v plus twenty.
यहाँ से हमारा v की वैल्यू आ गई two v is equal to eighty, v is equal to forty kilometre per hour. तो इसके अलावा, इस डिवाइड के अलावा कोई दूसरा प्रोसेस अगर लगाओगे तो इक्वेशन को सॉल्व करने में काफ़ी परेशानी होगी, इसलिए इसको डिवाइड करना है। जहां भी राइट साइड में इक्वल है, या तो इक्वेट भी कर सकते हैं, v one equation one is equal to equation two, ऐसा भी बोल सकते हो, या डिवाइड बोल दो, एक ही बात है। तो v की जब हमें वैल्यू मिल गई 40, तब 1 या 2 में कोई v की वैल्यू डाल दो 40, हमें आंसर मिल जाएगा। 1 में अगर 40 डालते हैं तो क्या आता है, 18 into forty minus twenty, eighteen into twenty is equal to forty into T. यहाँ से टी की वैल्यू निकल के आ जाएगी। यह कैंसिल होगा, ये 2 आएगा, तो t is equal to, ओ उल्टा हो गया, 2 लेफ्ट साइड में आने वाला था ना, 2 इधर आने वाला था। t is equal to nine minutes. हर 9 मिनट के बाद बस खुल जाती है। समझ में आया क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The speed time graph of a particle moving along a fixed direction, देखो फिक्स्ड डायरेक्शन में पार्टिकल जा रहा है, is shown in the figure. Figure दिया हुआ है। Obtain the distance traversed by the particle between 0 to 10 seconds. ये पार्टिकल की स्पीड, ये स्पीड टाइम ग्राफ है, ध्यान देना अब यहाँ पे स्पीड टाइम ग्राफ है। स्पीड पहले 0 थी, 5 सेकंड में बढ़ के स्पीड 12 हो गई और फिर 10 सेकंड में स्पीड वापस 0 हो गई, है ना। तो डिस्टेंस कैसे निकालते हैं? स्पीड इंटू टाइम डिस्टेंस होता है, है ना। स्पीड इंटू टाइम डिस्टेंस होता था, मतलब अब सोचो हमें area under the graph distance देता था, याद आ रहा है कुछ कुछ इस तरह का बात। Area under the graph give speed time graph, area under the speed time graph gives us the distance travelled. तो डिस्टेंस यहाँ पे कितना होगा, distance is equal to one by two into base of the triangle है 10, हाइट ऑफ द ट्रायंगल है 12, जो कि हो जाएगा 60 मीटर्स। कितने आराम से आ गया। अगर कोई भी इक्वेशन लगाने की कोशिश करते बहुत मेहनत करनी होती, कोई भी इक्वेशन से सॉल्व करते एकदम बनता, इक्वेशन से भी सॉल्व होगा क्वेश्चन, इक्वेशन से भी सॉल्व होगा। इक्वेशन से सॉल्व करने के लिए हमें करना यह होगा कि 5 सेकेंड पे इसको ब्रेक करना होगा, 5 सेकेंड पे इसको ब्रेक करना होगा। 5 सेकेंड के पहले एक यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो रहा है इसका, 5 सेकेंड के बाद भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, है ना। तो वहां से भी निकल जाएगा, सेम आंसर आएगा, कोई फर्क नहीं होगा। लेकिन सबसे आसान तरीका है एरिया निकाल दो, सबसे सिंपल तरीका है ये, इस तरह से एरिया निकाल दो, आराम से आंसर आ जाता है। ठीक है, पार्ट 2 को देखो, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। पार्ट 2 इसको मैं क्लीन कर ही देता हूँ।
पार्ट टू के लिए भी हम लोग या तो इक्वेशन लगा सकते हैं या फिर से फॉर्मूला एरिया निकाल सकते हैं। हमें टू सेकेंड से लेकर के छः सेकेंड तक का एरिया डिस्टेंस निकालना है। टू सेकेंड कहीं यहाँ पे होगा, सिक्स सेकेंड कहीं यहाँ पर होगा। चलो पहले लाइंस तो ड्रॉ कर दो। टू सेकेंड पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया इस तरह से, सिक्स सेकेंड पे भी एक ड्रॉ कर दो इस तरह से, और अब हमें यह एरिया निकालना है, ठीक है ना। फिर से हमें इस एरिया को निकालने के लिए बीच वाले को तो ज्वाइन करना होगा, फाइव सेकेंड पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना ही होगा, तभी तो दो ट्रेपीजियम बनेंगे। देखो इक्वेशन से निकालना मैं नहीं बताऊंगा, इक्वेशन से निकाल सकते हो तुम लोग आराम से, मैं दिखा रहा हूँ एरिया से कैसे निकल जाएगा। एरिया अगर इसका निकाल देते हैं हम लोग तो हमें मिल जाएगा डिस्टेंस ट्रेवल्ड। इस लेफ्ट वाली ट्रायंगल का एरिया कितना है, थर्टी पता है, जीरो टू फाइव सेकेंड में एरिया, अब ट्रायंगल का एरिया की बात कर रहे हैं हम लोग, थर्टी मिनट, थर्टी है, स्क्वायर यूनिट तो होगा ही, लेकिन थर्टी रहने दो, हमें सिर्फ एरिया की जरूरत है। और इस छोटी वाली ट्रायंगल का एरिया कितना होगा, इस ट्रायंगल का एरिया, बड़ी ट्रायंगल में से छोटे ट्रायंगल को माइनस कर देंगे तो हमें मिल जाएगा। जीरो से टू सेकेंड का एरिया कितना है, thirty into two by five का स्क्वायर होगा। समझ में आ रहा है? ये सिमिलर ट्रायंगल के कॉन्सेप्ट को यूज करो। अब सिमिलर ट्रायंगल के कॉन्सेप्ट को यूज करो। यदि ए बी सी एक ट्रायंगल ले लो बड़ी वाली, और ये डी ले लो, यह पॉइंट डी है, ये पी क्यू है, यह आर एस है, सभी पॉइंट्स का नाम लेके अब सिमिलर ट्रायंगल के कॉन्सेप्ट को यूज करके मैंने डायरेक्टली एरिया निकाल दिया, निकाल दिया तो कितना आता है, 24 डिवाइड बाई 5, जो कि होता है 4.8, ठीक है। सिमिलरली इस ट्रायंगल का भी एरिया निकाल दो, 6 से 10 सेकेंड का एरिया कितना होगा, 30 इंटू फोर बाई फाइव का स्क्वायर होगा, जो कितना होगा 96 डिवाइड बाई 5, जो कि होगा 19.2। तो रिक्वायर्ड एरिया हमारा कितना हो गया, 120 टोटल एरिया था, माइनस 4.8 प्लस 19.2, 120 माइनस 24, 96 मीटर। रिक्वायर्ड डिस्टेंस निकल गया अब हमारा 96 इस एरिया हुआ और यही रिक्वायर्ड डिस्टेंस है। समझ में आई बात? 96 ही हमारा डिस्टेंस है। यदि इसको इक्वेशन से, इक्वेशंस ऑफ मोशन से निकालना होगा तो हमें बहुत कुछ करना होगा। हमें पहले एक्सेलरेशन निकालना होगा इस पार्ट का, ए से बी तक जाने का पहले एक्सेलरेशन निकालना होगा। पॉइंटर प्लीज, यस। ए से बी तक जाने का पहले एक्सेलरेशन निकालना होगा, फिर 2 सेकेंड पे वेलोसिटी निकालनी होगी। जब 2 सेकेंड पे वेलोसिटी मिल जाएगी तब फिर हमारा इक्वेशन लगेगा। कोई भी इक्वेशन लगा सकते हो, सेकेंड इक्वेशन या थर्ड इक्वेशन, दोनों से ही बन जाएगा। लेकिन हमें पहले यहाँ पे वेलोसिटी निकालनी होगी और फिर कैलकुलेशन बहुत कॉम्प्लेक्स होने वाला है उसमें। हाँ, बहुत कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन होने वाला है। सिमिलरली इस पार्ट के लिए भी वही करना होगा। 6 सेकेंड पे वेलोसिटी निकालनी होगी, फिर इक्वेशन को लगाना होगा और जो भी इक्वेशन लगाएँगे उसमें स्क्वायर टर्म आने वाला है। स्क्वायर टर्म आएगा मतलब कैलकुलेशन बहुत लेंथी होने वाली है। बात समझ में आ रही है? ओके, एक और क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में, वो है एक्चुअली ये कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चन कम है, कॉन्सेप्ट ज़्यादा है। Reaction time, when a situation, कभी क्रिकेट खेलते समय ऐसा फील हुआ है कि बॉल आराम तुरंत क्रॉस हो गई, बैट्समैन को पता ही नहीं चला बॉल किधर से चली गई? होता है ना, बॉल तुरंत निकल जाती है, पता ही नहीं चला। या कैच पकड़ते टाइम कैच बहुत तेजी से आ गया, पता नहीं चला। अगर थोड़ा धीरे आता तो कैच कर सकते थे। यहाँ पे आता है रिएक्शन टाइम। हमने बॉल को देखा, बॉल को देखने के बाद उसको पकड़ने के लिए जो हम लोग स्टार्ट किए, कोई भी एक्शन स्टार्ट हुआ, से आँखों ने पहले बॉल को देखा है ना, फिर दिमाग के पास सिग्नल गया, फिर दिमाग ने डिसाइड किया okay start moving now in this direction, इधर जाना है, अब इधर जंप लगाना है। इस प्रोसेस में जो समय लगता है उसको बोलते हैं रिएक्शन टाइम। बाइक चलाते समय, साइकिल चला, चलाते समय सामने में अचानक से कोई आ जाता है, ब्रेक मारते हैं, ब्रेक देखने के बाद ब्रेक मारने के बीच में थोड़ा सा तो टाइम होता है ना, बहुत कम होता है, फ्रैक्शन ऑफ ए सेकेंड, लेकिन कुछ तो टाइम होता है उस बीच में, वही फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड को रिएक्शन टाइम बोलते हैं। Suppose definition, when a situation demands our immediate attention, it takes some time before we really respond. कुछ हमने देखा और फिर उसके ऊपर एक्शन लेने के पहले कुछ समय निकल जाता है। Reaction time is the time a person takes to observe, think and act. ये तीन चीज होती हैं उस रिएक्शन टाइम के दौरान। सोचो आधा मिनट भी नहीं लगता है इसमें। देखा होगा क्रिकेट में पॉइंट फोर सेकेंड में कैच कर लिया, कैच हो गया पॉइंट फोर सेकेंड में, कितना तेज रिएक्शन था। लेकिन एक टाइम होता है, पॉइंट फोर सेकेंड का टाइम लगा उस बीच में, है ना।
तो reaction time is the time a person takes to observe, पहले देखना है, फिर सोचा है और फिर एक्शन भी ले लिया है। For example, if a person is driving and suddenly a boy appears on the road, then time elapsed before he slams the brakes of the car is the reaction time. सामने अचानक से कोई दौड़ के आया, ब्रेक मारे, तो देखने के बाद ब्रेक मारने के बीच में जो आधा सेकंड निकला उसको रिएक्शन टाइम बोलते हैं। Reaction time depends on the complexity of the situation and on the individual. Individual कितना एक्टिव है उसके ऊपर तो होगा ही, और सिचुएशन, थिंक और ऑब्जर्व और थिंक दोनों करना है ना, दोनों करना है, ऑब्जर्व और थिंक। थिंक करने में हो सकता है एक सेकंड लग जाए, हो सकता है दो सेकंड भी लग जाए। कैसा सिचुएशन है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होगा, कॉम्प्लेक्सिटी जैसी ज़्यादा होगी उसमें सोचने में उतना ज़्यादा समय लगेगा। तो यह होता है reaction time. You can measure the reaction time by a simple experiment. ओहो क्या बात है, रिएक्शन टाइम इतना छोटा सा टाइम उसको भी एक्सपेरिमेंट से ऑब्जर्व कर सकते हैं। कैसे होता है देखो, एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं हम लोग। Take a ruler and ask your friend to drop it vertically through the gap between your thumb and the forefinger. ये देखो, ये एक फ्रेंड है जिसके हाथ में एक स्केल है, ठीक है, और स्केल हाथ के बीच में भी इस तरह से देखो, ये हाथ के बीच में ये पेन है, यूं हाथ के बीच में पेन है, कैच कर सकते हैं स्केल इसी तरह से। और, और ये जो जीरो पॉइंट है ना स्केल पे, जो जीरो मार्क है, वन नहीं जीरो मार्क जो है वो बिल्कुल यहाँ पे है हाथ के पास में, इस पॉइंट पे। तो जैसे ही ड्रॉप करेंगे और फिर कैच होगा, देखो इतनी सी दूर आ गया ना, मैंने ड्रॉप किया और कैच किया, उस बीच में इतना सा डिस्टेंस कवर्ड हुआ। ये डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे हम लोग, है ना। तुम्हारा हाथ टेबल पे रखा है ताकि हिले डुलेगा नहीं, और फ्रेंड ने स्केल को छोड़ा, तुमने कैच किया, तुमने देखा कि स्केल छूट गई है, फ्रेंड ने छोड़ दिया, तुमने देखा कि स्केल छूट गई है, फिर कैच किया, तो इस बीच में ये डिस्टेंस ट्रेवल हो गया ना, इतना सा डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, ठीक है। After you catch it find the distance D travelled by the ruler. ये तो आराम से इस डिस्टेंस को नाप देख लेना है, सिर्फ स्केल पे तो मार्क किया हुआ ही रहता है, इसको सिर्फ रीड कर लेना है कितना डिस्टेंस हुआ। In a particular case D was found to be 21 centimetre, estimate reaction time. देखो अब क्वेश्चन आ गया, डी 21 सेंटीमीटर है सिर्फ, distance is equal to 21 centimetre. Reaction time कैसे निकाल सकते हैं, 0.21 मीटर तो उसको लिख देते हैं। इससे टाइम कैसे निकलेगा, कैसे निकलेगा? Motion चैप्टर है, हम लोग शुरू से यही सब चीज़ सीख रहे हैं इसमें। ये Motion क्या है? फ्री फॉल अंडर ग्रेविटी होने वाला है स्केल का, फ्री फॉल अंडर ग्रेविटी मतलब इसकी इनिशियल स्पीड तो जीरो थी, यहाँ पे कैच कर रखा था, इनिशियल स्पीड इसकी जीरो थी, u is equal to zero था, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना था? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब देखो मैंने यहाँ पे नेगेटिव नहीं लिखा है, पॉजिटिव रखा है, जो नीचे वाले डायरेक्शन को मैंने पॉजिटिव मान लिया। मान लो सब कुछ नीचे ही होने वाला है अभी, तो नीचे को ही पॉजिटिव मान लेते हैं। एक्सेलरेशन मिल गया हमें, और डिस्टेंस भी हमें पता है 0.21 मीटर। सेकेंड इक्वेशन से हमें टाइम मिल जाएगा, S is equal to U T plus half A T square, यहाँ से हमें टाइम मिल जाएगा। ये टर्म तो हमारा जीरो ही है, यू जीरो है, तो टाइम कितना होगा? Time is equal to square root two into S zero point two one divide by A nine point eight. Okay, cancel कराओ, पॉइंट जीरो थ्री सेवन से कैंसिल होगा, वन पॉइंट फोर क्या आता है? स्क्वायर रूट ऑफ एक डेसिमल तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, ये डेसिमल यहाँ पे हो जाएगा, zero point six divide by one point four, sorry fourteen, zero point six divide by fourteen होगा। ओ फोर्टीन भी क्यों रखा है इसको, zero point seven, zero point three divide by seven रख लो ना, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कर लेना है, क्या आएगा? थ्री डिवाइड बाई सेवेंटी है ये, थ्री को सेवेंटी से डिवाइड कर दो, point zero zero three hundred हो गया, फोर टाइम्स two hundred and eighty, twenty, मान लो जीरो पॉइंट फोर के अप्रोक्सीमेट है ये, approximately is equal to square root of zero point zero four, जो कि इसके बराबर होगा जीरो पॉइंट टू सेकेंड के बराबर है। कितना कम टाइम था, लेकिन हमारे इस चैप्टर ने उस टाइम को कैलकुलेट करने में हमारे हेल्प कर दी, हमने कैलकुलेट कर लिया उस टाइम को। ओके, चैप्टर अब कंप्लीट होता है पहला। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो अब तुम लोग प्रैक्टिस कर सकते हो क्वेश्चंस को कहीं से भी, किसी भी स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। कोई डाउट्स हो तो मुझे कांटेक्ट करना बिल्कुल। Okay, bye bye.